रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने।
Abhyasonlineclass के इस नए वीडियो में दोस्तों मैं कृष्णा आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों हम लोग आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती परीक्षा जो होने वाली है उसके अंतर्गत दोस्तों अभी व्याख्याता का document verification का डेट आ चुका है, जिसके तहत व्याख्याता बनने वाले कैंडिडेट अपना document verification कराएंगे। उसके बाद दोस्तों वो अपना ज्वाइनिंग करेंगे। तो दोस्तों हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि ज्वाइनिंग के बाद जो है PEment जो है किस आधार पर मिलेगा, उसका प्रति माह PEment कितना मिलेगा और किस आधार पे उसका मानदेय होगा, जिसमें उसका जो है दोस्तों महंगाई भत्ता, रहने का किराया, इन सब को जोड़ते हुए कितना PEment बनेगा प्रति माह, हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों इसी तरह की जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल आता है दोस्तों उसको भी ऑन कर लें, ताकि नए वीडियो में आपको नए नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपको जानकारी मिलती रहे। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखिए। हम लोग इसमें महत्वपूर्ण PEment के बारे में बात करें दोस्तों, रोकड़ा में जो प्रति मंथ मिलेगा उसके बारे में बात करने वाले हैं, तो बिना स्किप किए हुए अंत तक ज़रूर देखिए। दोस्तों इसमें जो प्रेस विज्ञप्ति आया हुआ है उसमें PEment के बारे में क्लियर नहीं बताया गया है, लेकिन इसमें जो कुछ बातें इसमें जो लिखी गई है उसके अनुसार जो PEment बनेगा मैं इस वीडियो में आपको समझाने वाला हूं। तो दोस्तों इसमें जो है व्याख्याता के लिए राजपत्रित द्वितीय श्रेणी, अर्थात दोस्तों व्याख्याता के लिए Vetanmaan मैट्रिक लेवल 09 जो है आपको Vetanmaan दिया जाएगा। अब वेतन मैट्रिक लेवल 09 ये होता क्या है, तो इसके बारे में हम लोग आगे देखेंगे। तो दोस्तों प्रेस विज्ञप्ति में जो है पूरी तरह से लोक शिक्षक संचालनालय के द्वारा जो एग्ज़ाम जो है नोटिफिकेशन जो आया था दोस्तों 9/3/2019 के द्वारा आया था, जिसमें ई संवर्ग और टी संवर्ग के लिए इसमें भर्ती होने वाली थी। तो उसका दोस्तों ये जो है वेतन मैट्रिक लेवल 09 के बारे में हम लोग जान लेते हैं, जो होता है दोस्तों 7वां Vetanmaan. अब दोस्तों इसी के बारे में डिटेल जानने के लिए दोस्तों ये जब प्रकाशित हुआ था राजपत्र, छत्तीसगढ़ राजपत्र, जिसमें है दोस्तों 9 मई 2017 को 7वां Vetanmaan लागू हुआ था, जिसके तहत जो है कौन सी कैटेगरी को कितना Vetanmaan दिया जाने वाला है उसके बारे में हम लोग इसमें बात करेंगे। तो दोस्तों इसमें जो है लिखा हुआ है वेतन मैट्रिक लेवल 09। तो दोस्तों मैट्रिक लेवल 09 को कैसे देखा जाता है, इसी राजपत्र का ये समय जो है दोस्तों सारणी है, Vetanmaan की सूची है, तो हम लोग इसमें बात कर लेते हैं। तो दोस्तों पहला जो बना हुआ है वो है ग्रेड पे, ठीक है, ग्रेड पे कहाँ से लेकर के कहाँ तक का है। और साथ ही साथ दोस्तों जो दूसरा बना हुआ है वो है आपका ग्रेड पे, ठीक है। दूसरा है क्या, ग्रेड पे जो कहाँ से स्टार्ट है, 1300, 1400, 1800, 1900, 2200 से लेकर के 4800 तक ये निश्चित किया हुआ है दोस्तों। और साथ ही साथ अगर आप लेवल की बात करें तो लेवल 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 11, और साथ ही साथ आगे और पेज है जिसमें आपको जो है 12, 13, 14 आगे मिलेगा। तो ये हो गया आपका लेवल। दोस्तों इसी लेवल के आधार पे क्या होगा, Vetanmaan दिया जाएगा। तो इसमें जो दिया है वो कौन सा दिया है आपका लेवल जो है 9। तो हम लोग देख लेते हैं लेवल 9। तो लेवल 9 में क्या है दोस्तों, ये हमारा है लेवल 9। तो इसमें जो PEment जो बनेगा वो कैसे बनेगा, इसमें देख लेते हैं। जो देखिए यहाँ पास देखना है, पहला, यह दूसरा, ये तीसरा, चौथा। तो यह है प्रथम वर्ष का, द्वितीय वर्ष का, तृतीय वर्ष का, फोर्थ वर्ष का, फाइव वर्ष का। तो इसमें जो Vetanmaan दिए गए हैं दोस्तों 9वां लेवल पर, तो पहला जो मान इसमें दिया है वो दिया है पहले वर्ष के लिए। तो इसमें दिया गया है आपका 38,100। तो पहला जो Vetanmaan होगा दोस्तों पहले महीने में जो मिलेगा वो 38,100 मिलेगा। उसी के साथ साथ अगर आप वरीयता क्रम में अगर आप लगातार काम कर रहे हो दूसरे वर्ष, तो ये हो जाएगा 39,200। उसी तरह अगर आप और काम कर रहे हो तो ये हो जाएगा, जैसे ये सीनियरिटी के हिसाब से ये Vetanmaan जो है बढ़ता जाएगा। तो दोस्तों इस तरह जो है PEment निर्धारित किया गया है, राजपत्र में प्रकाशित हुई है उसके अनुसार। और ये कंफर्म नहीं है दोस्तों कि ये किस आधार पर आपको जो है ये दिया जाएगा। तो इसमें परिवर्तन देय हो सकता है और साथ ही साथ इसमें आपको महंगाई भत्ता और साथ ही साथ उसमें आपको जो है दूरस्थ में अगर रहते हो तो उसका जो है मकान किराया उसमें इंक्लूड करके आपको PEment किया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें व्हाट्सअप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, इंस्टाग्राम में, स्टडी मटेरियल ग्रुप में। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे दोस्तों कि प्रयोगशाला का Vetanmaan कितना होगा। तो इस वीडियो को दोस्तों अच्छा लगा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और अच्छा लगा हो तो लाइक करें। अगर कुछ सी चीज़ सब क्वेश्चन है आपके दिमाग में तो नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करके पूछें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को पूरा देखे दोस्तों, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, all the best, जय हिंद।